Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. तो शुरू करने जा रहे हैं अभ्यास प्रश्न पत्र क्रमा अभ्यास प्रश्न पत्र 2022-23 सेट डी है ये, विषय गणित कक्षा 12 का, आगामी एग्जाम के लिए माध्यमिक शिक्षा मंडल मध्य प्रदेश भोपाल के। तो 80 पूर्णांकों का यह प्रश्न पत्र आपके सामने दिया गया है। इसके पहले हमने सेट ए, सेट बी और सेट सी कंप्लीट करा दिया है। तो आइए करते हैं सेट डी के सवाल। क्वेश्चन नंबर एक है, सही विकल्प चुन करके लिखिए। तो sine inverse sine seven pi by six. तो देखिए sine inverse sine seven pi by six जो होता है वो क्या होता है, माइनस नाइन्टी से प्लस नाइन्टी के बाहर है। तो मैं इसको लिख सकता हूँ sine inverse sine of pi plus pi by six and sine pi plus theta जो होता है वो किसमें आता है, थर्ड क्वाड्रेंट में आता है। तो इसको मैं लिख सकता हूँ, देखिए pi plus pi by six यहाँ पे आएगा तो ये बन जाएगा क्या, minus sine pi by six, और साइन इनवर्स माइनस थीटा होता है बाहर आ जाएगा तो माइनस बाहर आ गया, sine inverse pi by six, और सॉरी यहाँ पे साइन भी रहेगा तो साइन से साइन कैंसिल, आंसर कितना आएगा minus pi by six. Check करते हैं ऑप्शन फर्स्ट का डी बिल्कुल जो कि सही है। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं, tan inverse one minus cot inverse one. तो टेन इनवर्स वन कितना होता है, पाई बाई फोर होता है, और माइनस कॉट इनवर्स वन कितना होता है, cot inverse minus theta is equal to pi minus cot inverse theta. चलिए सो ये कितना हो जाएगा, पाई माइनस कॉट इनवर्स का one that is equals to pi by four minus का पाई, और कॉट इनवर्स वन भी कितना होता है, पाई बाई फोर होता है। तो यहाँ पे आ गया कितना हमारे पास, pi by four plus pi by four यानी कि पाई बाई टू और माइनस का पाई। तो आंसर कितना आएगा, माइनस पाई बाई टू। तो करेक्ट ऑप्शन इसका बी होना चाहिए और वाकई में करेक्ट ऑप्शन बी ही दिया हुआ है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है। क्वेश्चन कह रहा है कि यदि ए और बी दो उपयुक्त कोटि के अवयव हैं तो ए बी का होल ट्रांसपोज क्या होगा। तो ए बी का whole transpose equal to B transpose into A transpose. Okay, तो करेक्ट आंसर इसका कितना होगा, डी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। यदि ए और बी स्वतंत्र घटनाएँ हैं तो P A equal to zero point three, P B equal to zero point four, तो पी ए इंटरसेक्शन बी क्या होगा। बहुत ही सिंपल है, आप जस्ट इसका मल्टीप्लाई कर दीजिए क्योंकि स्वतंत्र घटनाएँ हैं तो P intersection B equal to पहला है तीन बटे दस और दूसरा है चार बटे दस, तो चार से ये कितने बार कट गया पच्चीस, तो आंसर आएगा तीन बटे पच्चीस, इसका ऑप्शन नंबर बी होगा। चलिए अवकल देखिए अगला क्या है, अवकल समीकरण d by D x plus P y equal to Q का, तो एक्स के सापेक्ष में ये है तो क्या होगा, ई की power P D x. Okay, इसका आंसर कितना आ जाएगा, ई की power integration P D x. तो देखिए ये नहीं है, ये नहीं है, ये वाला है ऑप्शन नंबर ए। चलिए यदि दिक्कत जाए एल एम एन है तो एल और एम इनके बीच में सही संबंध क्या होगा, पहला वाला L square plus M square plus N square equal to one होता है। यदि यह कोई फलन एक एक ही फलन होगा F x one equal to F x two, तब एक्स वन बराबर एक्स टू, तो ये क्या होगा, एक एक ही होगा। कॉस इनवर्स एक्स का मुख्य मान कहाँ से कहाँ होता है, कॉस इनवर्स एक्स का मुख्य मान जीरो से लेके पाई में स्थित होता है। चलिए मैच भी करते जाते हैं अपन लोग।
X one equal to x two zero से लेके पाई। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, आव्यूह एम एन के लिए ए ट्रांसपोज इक्वल टू क्या होगा? ए ट्रांसपोज हो गया A J I N cross M order हो जाएगी इसकी, है ना, पलट जाएगा। ये देखिए A J I N cross M. अगला क्वेश्चन देखिए, कॉस रूट एक्स का एक्स के सापेक्ष अवकलव कितना हो जाएगा? कॉस का कितना हो जाएगा? माइनस साइन और रूट एक्स, फिर रूट एक्स का कितना होगा? One upon two root x नीचे आ जाएगा, तो minus sine root x upon two root x बिल्कुल सही नीचे आ गया। चलिए, यदि फलन एक्स वाई में एफ आच्छादक फलन हो तो इसके लिए सहप्रांत का मान परिसर के क्या होता है? बराबर होता है। सहप्रांत यानी कि वाई, वाई का मान किसके? परिसर, परिसर यानी रेंज के क्या होता है? बराबर होता है। तो करेक्ट आंसर यहाँ पे बराबर है, बिल्कुल सही है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगर सदिश ए के अनुदिश मात्रक सदिश तो कितना हो जाएगा? देखो दो का स्क्वायर चार, तीन का स्क्वायर नौ, चार तेरह एक चौदह, तो कुल मिला के कितना हो जाएगा? Two upon root fourteen i cap plus three upon root fourteen j cap plus one upon root fourteen k cap हो जाएगा। तो ये इसका मात्रक सदिश अपॉन में रूट फोर्टीन देख लो, बिल्कुल सही रूट फोर्टीन अपॉन में आ रहा है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, आव्यूह एक दूसरे के व्युत्क्रम है, A into B, B into equal to क्या होगा? आई होगा। अगर आई हो जाएगा तो एक दूसरे के व्युत्क्रम हो जाएंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सही जोड़ी मिलाना है इसमें तो। चलिए तो बना दीजिए d x x square upon a square का कितना होता है? One upon a tan inverse x upon a होता है। टेन एक्स का कितना होता है? लॉग सेक एक्स हुआ करता है, ये देखिए तो लॉग सेक एक्स हो गया। ए स्क्वायर माइनस स्क्वायर का कितना हो जाएगा? One upon two a log of a plus x upon a minus x, और x square minus a square का one upon two a log x minus a upon x plus a. X e की पावर एक्स में तो ई की पावर एक्स वाला देख लो, मतलब ये वाला हो जाएगा, और बच गया साइन स्क्वायर एक्स, तो साइन स्क्वायर एक्स में क्या हो जाएगा देखिए कौन सा वाला हो जाएगा? साइन स्क्वायर एक्स में ये वाला हो जाना चाहिए, जहाँ तक ये वाला। ओके चलिए ये किसी का नहीं होने वाला है क्योंकि एक एक्स्ट्रा दिया हुआ है, A B C D E F G सात दिए हुए ना। <clears throat> यस, तो लॉग कॉसेक एक्स तो शायद कॉट एक्स का होता है ना, हाँ नहीं नहीं कॉट एक्स का नहीं होता है। तो ये चलिए इसको मैं कर देता हूँ एक बार, कौन सा? साइन स्क्वायर एक्स को कैसे करेंगे देखिए, साइन स्क्वायर एक्स को करेंगे that is equals to one minus cos two x by two, ये होता है, ठीक है ना। तो वन बाई टू बाहर आ गया, हाँ वन बाई टू बाहर आ गया, बिल्कुल है यही वाला है, दिख गया है। देखो वन बाई टू बाहर आ चुका है। अब वन का कितना आएगा, वो आ जाएगा एक्स आ जाएगा, और कॉस टू एक्स का कितना हो जाता है, कॉस टू एक्स का हो जाता है sine two x upon two. तो ये दिख रहा है, यही आंसर है आपका। चलिए अगला सवाल चलते हैं, एक शब्द में उत्तर दीजिए। Tan inverse x plus tan inverse y का मान लिखिए, x y greater than one, x is greater than zero, y is greater than zero. तो कितना हो जाएगा देखिए, एक्स वाई की वैल्यू ग्रेटर देन वन है, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा tan inverse x plus y upon one minus x y.
ये हो जाएगा, ठीक है ना। तो कितना हो गया इसका आंसर देखिए, tan inverse x plus y upon one minus x y. ये ये चीज़ ध्यान रखिएगा, x y greater than one होता है तभी ये ऐसा लगता है। ए आई जे एक एम आव्यूह है तो एम और एन के बीच में वर्ग आव्यूह है, मतलब एम का मान एन के बराबर होगा। ओके, तो करेक्ट आंसर क्या होगा, एम इक्वल टू एन। ये देखिए, चलिए अगला देखिए, ये हो गया cos theta cos square theta plus sine square theta, इसका मान कितना हो जाएगा, एक हो जाएगा, तो इसका सारणिक का मान एक हो गया। X minus y equal to pi d by d x, तो डिफरेंशिएट कर दो तो एक्स का हो जाएगा one, one minus d by d x equal to pi का हो गया जीरो, तो d by d x equal to one आ जाएगा, ठीक है ना। तो इसका मान कितना आ रहा है, वन आ रहा है, बिल्कुल सही है, चौथे का वन। इसके बाद पांचवा क्वेश्चन, स्वतंत्र चर लिखिए भाई। स्वतंत्र चर क्या है, d by d x plus x plus cos y में स्वतंत्र चर। देखिए आप x के सापेक्ष में इसको अवकलन कर रहे हो तो मेरे ख्याल से स्वतंत्र चर इसमें जो होना चाहिए d by d x, यहाँ पे y की फॉर्म में है कॉस वाई कॉस एक्स, इसको यदि पलट दिया जाए, थोड़ा सा इस पर मेहनत करनी पड़ेगी। इसमें आपको बताना है कि स्वतंत्र चर क्या होगा। चलिए सोचते हैं इसको। तो d y by d x equal to cos y, यदि इसको हम d x by d y कर दें तो क्या दिक्कत है, कॉस वाई माइनस एक्स हो रहा है ना, कॉस वाई माइनस एक्स। थोड़ा सा यार क्वेश्चन में कहीं प्रॉब्लम तो नहीं है, क्योंकि हालांकि ये x के सापेक्ष में इसको अवकलित किया गया है, x के सापेक्ष में अवकलित किया गया है, तो ये जो है हमें d y by d x के हिसाब से ये हमें दिख रहा है कि ये x में स्वतंत्र चर है। देखिए ये क्वेश्चन मेरे को थोड़ा सा गड़बड़ समझ में आ रहा है, इसमें कोई मिसिंग है, मतलब कुछ चीज़ इसमें है नहीं, थोड़ा सा कुछ छूटा हुआ है, मगर फिलहाल d y by d x को देख करके ये लग रहा है कि इसका स्वतंत्र चर x है। ओके, तो मैं तो इसका स्वतंत्र चर फिलहाल x समझूंगा, बट स्टिल यहाँ पर थोड़ी सी कोई ना कोई प्रॉब्लम पक्का लग रही मेरे को। तो फिलहाल मैं यहाँ पे क्या बोलूँगा, स्वतंत्र चर इसका x है। आंसर देखते हैं, वाकई में स्वतंत्र चर x ही है। चलिए अवकल समीकरण की कोटि लिखना है। कोटि मतलब कि अधिकतम कितने बार इसको अवकलित किया गया, तो चार बार, तो इसकी कोटि कितनी होगी, इसकी कोटि होगी चार। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, f x equal to cos x अंतराल जीरो से पाई के बीच में किस प्रकार का फलन है। तो फलन बना लीजिए, ग्राफ बना लीजिए सबसे बढ़िया। तो जीरो से लेके पाई के बीच में कॉस एक्स का ग्राफ इस तरीके से आता है, तो साफ साफ दिख रहा है ये वैल्यू घट रही है, मतलब ये कैसा है, ह्रासमान है। कैसा है ये, ह्रासमान। तो आंसर देखते हैं इसका, ह्रासमान बिल्कुल सही। चलिए अब करेंगे सत्य व असत्य। चलिए देखिए अगला क्वेश्चन है, पांचवा क्वेश्चन है, सत्य असत्य लिखना है। यदि किसी सारणी के दो स्तंभ के अवयव समान हो तो सारणी का मान शून्य होगा, तो ये बात बिल्कुल क्या है, सत्य है। ओके, चलिए अगला देखिए, फन अंतराल में वर्धमान होगा। अगर x1 का मान x2 से x1 से बड़ा है x2 का मान तो fx1 बड़ा होगा fx2 छोटा होगा। बिल्कुल असत्य है वर्धमान होने के लिए। अगर x1 से बड़ा x2 है तो fx2 क्या होना चाहिए? बड़ा होना चाहिए। कुछ इस तरीके से देख लीजिए, ग्राफ बता देता हूँ। ये x1 है, ये x2 है तो वर्धमान के लिए fx1 छोटा होगा और fx2 बड़ा होगा। तो इसमें उल्टा साइन दिया हुआ है मतलब यह सत्य है। फिर कह रहा है कि अगर a is less than b हो तो पी ए अपॉन बी तो क्या आता है देखिए अपने पास घटनाओं ए और बी में P A is the subset of B हो तो पी ए अपॉन बी तो पी ए बाई बी क्या हुआ करता है? That is equal to P A intersection B upon P B तो यहाँ पे पी ए बोल रहा है तो ऐसा तो हो ही नहीं सकता मतलब ये भी असत्य है, क्योंकि नीचे तो पी बी आना ही था तो ये भी क्या हो गया असत्य। तो पहला सत्य है, दूसरा सत्य, तीसरा सत्य देख लेते हैं। तो पहला सत्य है, दूसरा सत्य, तीसरा भी असत्य अभी तक सही चल रहे हैं, आगे बढ़ेंगे। ए बराबर के बी तो ए बी संरेख सदस्य होंगे। ए बराबर के बी, ए बी संरेख मतलब एक ही रेखा में होंगे, बिल्कुल सही बात है, ये एक ही रेखा में होंगे, तो ये वाला भी चौथा भी सत्य होगा। समान परिमाण परिमाण वाले दो सदिश सदैव समान सदिश होते हैं, नहीं, कोई जरूरी नहीं है, समान सदिश नहीं होते, उनकी दिशा विपरीत भी हो सकती है, परिमाण भले समान है, ऊपर वाला सत्य है, नीचे वाला सत्य है। F x equal to x square n square, n से लेके एन स्क्वायर के लिए फलन एकाकी तथा आच्छादक है, बिल्कुल नहीं है ना। देखिए एकाकी तो आप कह सकते हो, बट ये आच्छादक नहीं हो सकता है, ठीक है ना, आच्छादक नहीं होगा क्योंकि कई सारे बिंदु होंगे नेचुरल नंबर में, जैसे कि तीन, अब तीन किसी नेचुरल नंबर का स्क्वायर नहीं है तो आच्छादक नहीं हो सकता, तो ये भी क्या होगा असत्य। तो लास्ट के तीन कितने हुए, सत्य असत्य असत्य, देखते हैं तो लास्ट के तीन क्या है, सत्य असत्य और असत्य। तो ये हमारा फोर्थ वाला जो पेपर है इसका हमने ऑब्जेक्टिव पूरे कर लिए हैं। इसके बाद हम इसके अगले वीडियो में सब्जेक्टिव आपके सामने लेकर के आएंगे। तब तक के लिए हमें आज्ञा दीजिए। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।